Hello everyone, welcome back to my channel आज हम जानेंगे कि period के 5 दिन पहले समद बनाने से क्या pregnancy लगने के chance होते हैं या फिन नहीं होते हैं तो last तक जरूर जुड़े रहें, काफे helpful वीडियो आपके लिए हो सकती है कई सारी females पूछती हैं कि हमको अगर हमने अपने period से 5 दिन पहले period आने के 5 दिन पहले समद बनाया है, तो इसमें pregnancy लगने का रिस्क रहता है या फिन नहीं रहता है, तो यहाँ पर pregnancy लगने का रिस्क नहीं होता है क्योंकि आपके जो ovulation है वो 14 दिन पहोता है, यानि कि period के बाद 14 दिन 14-15 इस तरीके से आपका ovulation होता है, 14 दिन या फिर 15 दिन तो आपका ovulation पहले ही हो चुका है और जो अंडा है वो 12 गंटे से लेके 24 गंटे तक आपके अंदर रहता है तो अगर आप period से 5 दिन पहले समद बनाएंगे, तो वहाँ पर pregnancy लगने के chance नहीं होता है दूसरा जिन महलाओं की irregular period है, उनका कोई fix नहीं है कि उनको कभी 21 दिन में period आ रहे हैं, कभी 15 दिन मा रहे हैं, कभी 18 दिन मा रहे हैं यानि की irregular period उनकी है, तो उनको भी बहुत ज़्यादा risk होता है इस time पे pregnancy का क्योंकि उनका कोई fix time नहीं है तो उनका कभी भी हो सकता है, irregular period वाली महलाओं का, तो उनको pregnancy लगने के chance होते हैं, जो मैंने पहला बताया कि जिन महलाओं की regular cycle है, उनको chance नहीं है तो आई होब ये वीडियो आपके लिए helpful रही होगी, रही हो तो let's share, comment जरूर करें और हमारी चैनल को जरूर सस्क्राइब करें आगे भी हम इससे तरह के helpful वीडियो लाते रहेंगे, so thank you, thanks for watching